साथियों, हेलो दोस्तों, आज के इस वीडियो के माध्यम से एक बार पुनः आपके लिए आ चुका हूं। साथियों, जैसे कि आप लोग को मालूम होंगे, बिहार विधान परिषद के अंतर्गत, बिहार विधान परिषद के अंतर्गत आप सभी के लिए इंटरव्यू की तैयारी मैं करवा रहा हूं। चूँकि विधान परिषद के अंतर्गत फॉर्म निकला हुआ है, कार्यालय परिचारी, फराश, माली, सफाई कर्मी, इन सब पोस्टों के लिए। अब इन सभी पोस्टों के लिए जो यहाँ पर नियुक्ति की प्रक्रिया है, सिलेक्शन प्रोसेस है, वो इंटरव्यू की बेसिस पर, इंटरव्यू के आधार पर। इसी इंटरव्यू की तैयारी के क्रम में सभी स्टूडेंट यहाँ पर लगातार तैयारी कर रहे हो और आप लोग पूछ रहे थे कि सर क्लास नहीं आ रही है, तो ये आपकी चौथा क्लास है, है ना, चौथा क्लास है। मैं आपको पूरी वीडियो एक एक करके दूंगा और पूरी बढ़िया से तैयारी करवा दूंगा, जिससे कि आपके लिए एक भी क्वेश्चन एग्जाम में नहीं छूटेंगे। साथियों, आप जिसने तीन वीडियो नहीं देखी है, इनसे पहले तीन वीडियो बनाया हूँ, कौन सी ड्रेस पहनकर जाना है, क्या बेसिक प्रश्न पूछे जाते हैं, इंटरव्यू क्या होते हैं, सारा कुछ मैंने बताया हूँ। वो तीन वीडियो आप लोग वीडियो के प्ले लिस्ट में आप लोग जाइएगा, मिल जाएगा, या फिर लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दिया हूँ, वहाँ पर भी आप लोग क्लिक करिएगा तो आपको पिछला तीन वीडियो मिल जाएंगे। शुरू से देखिए, आपको सारे कुछ समझ में आएंगे। आज हम लोग बहुत ही इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस को लेकर के आए हैं जो एग्जाम में बार-बार यहाँ से पूछे जाते हैं। तो चलिए डायरेक्ट हम लोग क्वेश्चन पर चलते हैं। साथियों, आप सभी को मालूम होंगे हम लोग भारत देश के बिहार राज्य में रहते हैं, है ना। ये बिहार राज्य के नक्शा आपके बीच में लाया हूँ, आप लोग देख पा रहे होंगे। हम लोग बिहार राज्य में रहते हैं और इंटरव्यू भी हम लोग को बिहार विधानसभा विधान परिषद में देते हैं, देना है। अब बिहार विधान परिषद में इंटरव्यू देना है तो बिहार के बारे में जानना आपके लिए सबसे ज़्यादा सबसे पहले ज़रूरी है, क्योंकि आप लोग को पता ही होगा हम लोग जिस घर में रहते हैं उस घर के बारे में जानकारी तो चाहिए ना। सेम चीज़ है, हम लोग बिहार में रहते हैं तो बिहार में क्या है क्या नहीं है, क्या चीज़ है, कितने सब कुछ है, बेसिक जानकारी जो सिंपल नॉलेज है उतनी जानकारी होना चाहिए। इनसे बहुत ही ज़्यादा क्वेश्चन पूछे जाते हैं। एक क्वेश्चन तो आप लोग नोट करके रख लीजिए, इस बिहार से संबंधित कम से कम एक क्वेश्चन, बाकी आपको ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन पूछे जाएंगे। तो हम आपको पूरे यहाँ पर दिखाएंगे। साथियों, आप लोग ये बिहार राज्य का मैप देख पा रहे होंगे। अब इस मैप में सभी जिलों का नाम आपको दिखाई दे रहे होंगे, है ना। अब आपको मैं इसी पूरे बिहार के बारे में जो बेसिक नॉलेज है, सिंपल जानकारी है, हम आपको दिखा देते हैं। अगर आप लोग यहाँ से बात करते हैं सबसे पहले तो आप लोग समझ लीजिए, राजधानी, बिहार की राजधानी, तो बिहार की राजधानी वर्तमान में कहाँ पर है, तो पटना है। ये सभी को मालूम होंगे बिहार की राजधानी कहाँ है, पटना है। इसके क्षेत्र को पूरब, पूरब में यानी कि पूर्व में, सॉरी पूर्व में पाटलिपुत्रा, पुष्पपुर, कुसुमपुर और अजीमाबाद के नाम से भी जाना जाता था। प्राचीन भारत के इतिहास में इसका महत्वपूर्ण स्थान रहा है। तो आप लोग याद रखना, बिहार के राजधानी पटना है और इन्हीं पटना को पहले पाटलिपुत्रा के नाम से, पुष्पपुर के नाम से, कुसुमपुर के नाम से, अजीमाबाद के नाम से भी हम लोग बुलाते थे, जानते थे। आप लोग को क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं कि पटना के पुराना नाम क्या है, तो पाटलिपुत्र, ठीक है। बिहार के पहले राजधानी पाटलिपुत्र, तो ये चीज़ आप लोग को याद रखेंगे। और ये अभी पटना हम लोग राजधानी है, ये तो सबको याद होंगे ही होंगे। अब यहाँ पर हम लोग बात करते हैं राज्य की स्थापना कब हुआ है। थोड़ा गौर से आप लोग देखिएगा, बहुत ही इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है। देखिए, राज्य की स्थापना और विभाजन की बात हम लोग कर रहे हैं। बिहार राज्य की स्थापना 22 मार्च 1912 ईस्वी को हुआ था, ठीक है। इसीलिए प्रत्येक साल 22 मार्च को हम लोग स्थापना दिवस के रूप में मनाते हैं, बिहार का राज्य दिवस के रूप में मनाते हैं। इसे भी याद रखेंगे, 22 मार्च 1912 और इसी 22 मार्च के अवसर पर प्रत्येक वर्ष बिहार राज्य की स्थापना दिवस मनाते हैं। आपसे पूछे जाएंगे बिहार राज्य की स्थापना कब हुआ था, तो 22 मार्च 1922 को। बिहार की स्थापना दिवस कब मनाते हैं, तो 22 मार्च को प्रत्येक साल। अब यहाँ पर हम लोग बात करते हैं, बिहार बहुत ही बड़ा राज्य था, है ना, बिहार बहुत ही बड़ा राज्य था, लेकिन 15 नवंबर 2000 ईस्वी को बिहार के दक्षिण क्षेत्र को पृथक कर, यानी कि दक्षिण क्षेत्र का जो एक क्षेत्र था, बहुत ही बड़ा भाग था, उससे अलग कर दिया गया, पृथक कर दिया गया और एक नया राज्य बना दिया गया झारखंड, है ना। तो हमारे जो पड़ोसी राज्य झारखंड है, ये हम लोग एक ही थे, अब यहाँ पर अलग हो चुके हैं। कितने तारीख को, तो 15 नवंबर 2000 ईस्वी को। तो ये चीज़ यहाँ से याद रखेंगे। क्या क्या चीज़ निकला, 22 मार्च 1912 को स्थापना, 22 मार्च को स्थापना दिवस, 15 नवंबर 2000 ईस्वी को झारखंड राज्य अलग हो गए। इतना चीज़ हम लोग को यहाँ से याद रखनी है। आगे याद करते हैं कुछ कुछ इम्पोर्टेंट यहाँ पर जानकारी। अब यहाँ पर बात कर लीजिए, बिहार राज्य की राजधानी कहाँ पर है, तो पटना है। कहाँ पर है, पटना है। वर्तमान में राज्यपाल कौन है, वर्तमान राज्यपाल राजेंद्र आर्लेकर है, राजेंद्र आर्लेकर है। ये चीज़ यहाँ से याद रखेंगे। मुख्यमंत्री तो सबको याद होंगे, नीतीश कुमार, उप मुख्यमंत्री श्री तेजस्वी यादव, इतना सभी को याद होंगे। और ये उप मुख्यमंत्री भी है और हेल्थ मिनिस्टर भी है, हेल्थ मिनिस्टर भी है, स्वास्थ्य मंत्री भी है, ये भी याद रखेंगे। मंत्री वाला लिस्ट मैं अलग से प्रोवाइड करा दूंगा। क्षेत्रफल कितना है, तो चौरानवे हज़ार एक सौ तिरसठ वर्ग किलोमीटर, याद रखना, ये पूछा जाता है। यहाँ पर बात करिएगा जनसंख्या, तो लगभग 10 करोड़ से ज़्यादा जनसंख्या है, इतना चीज़ याद रखेंगे। अब यहाँ पर बात कर रहे हैं कि मंडल, मंडल कहने का मतलब बिहार राज्य में कितने प्रमंडल है? कितने प्रमंडल? तो नौ प्रमंडल है। कितने प्रमंडल है? नौ प्रमंडल। जैसे दरभंगा, कोसी, मगध, ये तिरहुत, ये सब क्या है? प्रमंडल है। इस तरह से टोटल प्रमंडल कितने हैं? नौ प्रमंडल है। जिला कितना है? अड़तीस है। जिला कितना है? अड़तीस है। ठीक है, जिला कितना है? अड़तीस है। और यहाँ पर कह रहे हैं कि स्थापना, तो यहाँ पर 22 मार्च को यहाँ पर, अब यहाँ पर 1 अप्रैल 1912 को स्थापना हुआ था, लेकिन पूर्ण रूप से यहाँ पर बात करेंगे तो 22 मार्च 1912, ठीक है, 22 मार्च 1912 याद रखेंगे। राजकीय पशु क्या है? राजकीय पशु बाइल है, याद रखेंगे, इंपॉर्टेंट। राजकीय पशु बाइल, राजकीय पक्षी गौरैया, राजकीय फूल गेंदा, राजकीय वृक्ष पीपल, ये सब कुछ हम लोग को यहाँ से याद रखनी है। आगे है राजकीय पक्षी मछली, मछली मांगुर मछली, मांगुर मछली हम लोग खाते हैं ना, ये राजकीय मछली है बिहार की। और चिन्ह है बोधि वृक्ष, बोधि वृक्ष तो सब लोग देखे होंगे। और पटना में क्या है? उच्च न्यायालय है। उच्च न्यायालय कहाँ पर है? पटना में। देखिए एक होता है सर्वोच्च न्यायालय है ना, सुप्रीम कोर्ट, सुप्रीम कोर्ट, और एक होता है हाई कोर्ट, तो हाई कोर्ट पटना में है एक हाई कोर्ट, सुप्रीम कोर्ट नई दिल्ली में है। इसके बाद बात करेंगे राज्य की विधायिका द्विसदनीय, द्विसदनीय मतलब यहाँ पर, आ, यहाँ पर द्विसदनीय कहने का मतलब विधानसभा भी है, विधान परिषद भी है। विधानसभा में सदस्य कितने हैं? 243 बिहार में। और विधान परिषद में ये तो याद रखना V V I, V V I Vidhan Parishad का 75 है। कितना सदस्य है? 75 है। लोकसभा के सदस्यों की सीट की संख्या कितने हैं? तो 40 है। कितने हैं? 40। और राज्यसभा के 16 है। ये सब कुछ सब नंबर आपको याद रखनी है। सर्वाधिक क्षेत्रफल वाला जिला पश्चिम चंपारण, सबसे ज़्यादा जो क्षेत्रफल है पश्चिम चंपारण में। और कम से कम क्षेत्रफल वाला जिला तो शिवहर है, कम क्षेत्रफल वाले जिला शिवहर। लोकगीत क्या है? कजरी, बिरहा, चैती, ये बिहार की लोकगीत है। तहसील, तहसील यहाँ पर पूछ रहे हैं, तहसील यानी कि अनुमंडल, अनुमंडल 101 है। और जन जनघनत्व कितना है? जनसंख्या घनत्व 1102 वर्ग किलोमीटर। समुद्र तल से ऊंचाई क्या, क्या है बिहार की? तो 173 फीट है समुद्र तल से ऊंचाई। अब प्रमुख नदी कौन कौन से है बिहार में? तो गंगा, कोसी, सोन, गंडक। लिंगानुपात 916 यानी 1000 पुरुष पे कितना है? 916 लड़कियां हैं। महापर्व यानी कि छठ पर्व, छठ पर्व सबसे बड़ा पर्व है। राज्य की आकृति कैसी है? तो आयतकार है। अभी ऊपर नक्शा देखिए ना, आयत की तरह है। अब प्रथम राज्यपाल कौन है? प्रथम राज्यपाल जयराम दास दौलतराम, जयराम दास दौलतराम। प्रथम मुख्यमंत्री डॉक्टर श्री कृष्ण सिंह।
अब देखिए सीमावर्ती राज्य, इससे कौन कौन से राज्य लगा हुआ है? उत्तर प्रदेश सटा हुआ है, झारखंड सटा हुआ है, पश्चिम बंगाल सटा हुआ, ये सभी राज्य बिहार से चिपके हुए हैं। मेला कौन कौन से? पितृपक्ष मेला गया में लगता है, बुद्ध पूर्णिमा मेला, सोनपुर का मवेशी मेला जो जानवर के लिए विश्व का सबसे बड़ा मेला है। उसके बाद यहाँ पर प्रमुख खनिज की बात करिएगा, प्रमुख खनिज क्या-क्या मिलते हैं? तो प्रमुख खनिज डोलामाइट, चूना पत्थर, मैग्नेसाइट, जिप्सम, संगमरमर, ग्लास, फॉस्फेराइट, ये सारे प्रमुख खनिज मिलते हैं। प्रमुख अभ्यारण्य राजगीर अभ्यारण्य, गौतम बुद्ध अभ्यारण्य, भीम बांध अभ्यारण्य, कांवर झील पक्षी अभ्यारण्य, ये सभी का सभी क्या है? अभ्यारण्य है। प्रमुख किला, प्रमुख किला क्या है? तो रोहतासगढ़ किला, मुंगेर का किला, सासाराम किला, जलालगढ़ किला, हथुआ किला, पलामू किला, ये प्रमुख किला है। किला वैसे नहीं पूछे जाते हैं, ये चीज़ हो गया। अब यहाँ पर बात कर लेते हैं बिहार की भौगोलिक स्थिति। अथवा अभी भौगोलिक स्थिति दिखा ही रहे थे। कुल क्षेत्रफल चौरानवे हज़ार एक सौ तिरसठ वर्ग किलोमीटर। क्षेत्रफल की दृष्टि से देश का तेरहवां बड़ा राज्य है, तेरह नंबर पे आते हैं, तेरह नंबर पर राज्य आते हैं क्षेत्रफल की दृष्टि से। पूरब से पश्चिम तक चार सौ तिरासी किलोमीटर, पूरब से पश्चिम तक जिनकी क्षेत्रफल है चार सौ तिरासी और उत्तर से दक्षिण तीन सौ पैंतालीस किलोमीटर की लंबाई में बिहार राज्य विस्तृत है। ठीक है, समुद्र तल से ऊंचाई क्या है? तो एक सौ तिहत्तर वर्ग किलोमीटर है। प्रमुख नदी गंगा नदी है, है ना। बिहार के प्रमुख नदी कौन सी है? गंगा नदी है। तो इतना चीज़ हम लोग यहाँ से याद रखेंगे, इतना चीज़ हम लोग क्या करेंगे, यहाँ से याद रखेंगे। इतना आप लोग कॉपी पर नोट बना लीजिएगा, ठीक है, सभी पॉइंट को वीडियो को रोक रोक करके, क्योंकि ये सब बेसिक क्वेश्चन है और ये बेसिक क्वेश्चन आपसे ज़्यादा से ज़्यादा पूछे जाते हैं जीके के लिए। तो आपको मैं पूरी तैयारी इसी तरह से करवाता रहूँगा। आज की इस वीडियो में हम लोग इतना ही रहने देते हैं, आपका जीके का भी तैयारी हो जाएंगे और क्या किस किस टाइप के क्वेश्चन पूछे जाते हैं ये भी आप लोग समझ जाइएगा। नेक्स्ट वीडियो में लेकर आऊँगा बेहतरीन क्वेश्चन इंटरव्यू के लिए। आज इतना ही रहने देता हूँ। Thank you.